दिल्ली university के सभी के सभी colleges are not worth it. So ऐसे कौन से Colleges हैं which are not worth it, आज की इस वीडियो में आप सभी को पता चलने वाला है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि जिन Colleges का मैं नाम लूंगा they are the worst colleges. Delhi university का पार्ट है, उनकी एनआईआरएफ रैंकिंग निकलती है, so they are not the worst, but अगर हम इनको एक प्रॉपर टर्म दें so they are mainly the below average colleges. कौन से Colleges हैं इसके बारे में आपको आज पता चलेगा, बट इससे पहले मैं आप सभी को एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी की अब आगे चल के मेरिट लिस्ट आने वाली है और अब सबसे इंपॉर्टेंट खेल आपका स्टार्ट होएगा एक्सेप्ट, अपग्रेड, फ्रीज का। तो ये सभी की सभी चीजें आपको टाइमली मिलती रहें, इनकी अपडेट्स, इसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Now also guys, आप सभी का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आंसर करना चाहूंगा। भैया मैं दिल्ली university में पढ़ाई करने के लिए आने वाला हूं, तो जो लोग मुझे पढ़ाने वाले हैं वो कैसे होते हैं? नाउ कई students ये समझते हैं कि यार नॉर्थ कैंपस में अच्छी फैकल्टीज होंगी बट ऑफ कैंपस में बेकार फैकल्टीज होंगी। ऐसा गाइज बिल्कुल भी नहीं होता। दिल्ली university डिस्क्रिमिनेशन नहीं करती कैंपस के बेसिस पर। हर एक एक कॉलेज के अंदर आप सभी को बिल्कुल टॉप क्लास फैकल्टीज देखने को मिलेंगी। कुछ होंगी जो बिल्कुल यंग होंगी फैकल्टीज, लाइक एक साल, दो साल, तीन साल का एक्सपीरियंस होएगा, लेकिन कई फैकल्टीज आप सभी को देखने को मिलेंगी बीस साल, पच्चीस साल का एक्सपीरियंस होएगा। तो इस चीज को बिल्कुल भी मत डरिएगा कि अगर भैया मुझे ऑफ कैंपस मिला तो क्या मुझे बेकार फैकल्टीज मिलेंगी, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। हर दिल्ली university के कॉलेज में आपको टॉप क्लास फैकल्टीज देखने को मिलती हैं। नाउ मेनली गाइस, ज्यादातर students दिल्ली university में एडमिशन लेते हैं ये दो रीजंस की वजह से। सबसे पहला कि जो बहुत बड़ा क्राउड दिल्ली university में एडमिशन लेता है उसका मेन एम होता है कि भाई आसपास मेरे करोल बाग है, मुखर्जी नगर है, राजेंद्र नगर है, तो यार मैं पहले यूपीएससी की तैयारी करता हूँ। यूपीएससी नहीं तो बहुत सारे ऐसे students हैं जो दूसरे दूसरे गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करते हैं। ये भी नहीं तो बहुत सारे ऐसे students हैं जो बैचलर्स करने के बाद हायर एजुकेशन DU से परस्यू करना चाहते हैं, जैसे कि मास्टर्स या फिर पीएचडी। तो अगर आप भी एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो ऐसे एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं या हायर एजुकेशन की तरफ जाना चाहते हैं, तो आपके लिए मैं बोलूँ तो ज़्यादा कोर्स और कॉलेज मैटर नहीं करता। इसी के साथ साथ आपके लिए ज़्यादा प्लेसमेंट्स या सोसाइटीज़ मैटर नहीं करती। तो ये पर्टिकुलर चीज़ अगर आपके मन में है कि यार भैया मुझे एग्जाम की तैयारी करनी है, तो मैं आप सभी को बोलूँगा कि आप ये वीडियो बंद कर सकते हैं। आपके लिए कोर्स और कॉलेज ज़्यादा मैटर नहीं करता। ऑल्सो गाइज, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को COLLEGE VIDYA platform के बारे में बताना चाहूंगा। अगर आप सभी का आगे चल के इंटरेस्ट है ऑनलाइन यूजी कोर्स परस्यू करने में, तो सिंपली COLLEGE VIDYA website पे आके अपने कोर्स को चूज करिए। इस तरीके से अपने जो इंपॉर्टेंट क्रेडेंशियल्स हैं उनको फिल इन करने के बाद आप जो कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए बेस्ट universities आप सभी को COLLEGE VIDYA फाइंड आउट करके बता देगा। एंड अगर आप सभी को university के एक्सपर्ट साथ ही साथ COLLEGE VIDYA के एक्सपर्ट से बात करनी है तो यहां पे क्लिक करके आप कॉन्टैक्ट सीवी एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। अगर आपको यूनिवर्सिटीज के बीच में कंपैरिजन भी जानना है तो यहाँ पर कंपेयर नाउ पर क्लिक करके आपको बहुत सारे फैक्टर्स के बेसिस पर कंपैरिजन भी यूनिवर्सिटीज के बेसिस में मिल जाता है। लाइक उनकी फी, उनका अप्रूवल, उनमें प्लेसमेंट्स के बारे में पता चल जाएगा, आपको स्टूडेंट रेटिंग क्या दे रहे हैं यूनिवर्सिटीज को ये पता चलेगा, EMI फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं। फी ब्रेकअप पर जब आप क्लिक करेंगे तो फी का ब्रेकअप पता चलेगा, एलुमनाइज के रिव्यूज क्या है, प्लेसमेंट के लिए कौन सी कंपनीज आती हैं, एंड यहां पर आप सभी को ऑथेंटिक university की website का लिंक भी मिल जाएगा। सो COLLEGE VIDYA की website अभी के अभी जाके चेकआउट करिए, link is in my description box. And अगर आप सभी मेरे लिंक के थ्रू एडमिशन लेंगे तो 7000 वर्थ का करियर बूस्टर प्रोग्राम भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस गाइस, आप सभी को COLLEGE VIDYA की तरफ से अप टू 10,000 रुपीस की सब्सिडी भी प्रोवाइड कराई जाएगी। और इसके बाद हमारा दूसरा क्राउड होता है जो मेनली जॉब के लिए DU में आता है। नाउ अगर आप भी एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो मेनली जॉब या प्लेसमेंट सर्च आउट करने वाले हैं तो आपके लिए कोर्स बहुत मैटर करेगा। इसी के साथ साथ कॉलेज भी बहुत मैटर करेगा, बिकॉज वो कॉलेज का क्राउड, वो कॉलेज का एक्सपीरियंस, कॉलेज की सोसाइटीज जिससे आप सभी का एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज फॉर्म होती हैं, तो ये बहुत मैटर करता है क्योंकि इससे आपकी पर्सनालिटी उभर के आती है। इसी के साथ साथ वहां कैसी प्लेसमेंट्स मिल रही हैं, कौन कौन सी वहां पर आपको कंपनीज देखने को मिल रही हैं, ये आपके लिए बहुत मैटर करता है। और कॉलेज की ब्रांड वैल्यू भी बहुत मैटर करती है। अगर आपके रिज्यूमे में मेंशन्ड है कि भैया मैं एसआरसीसी से ग्रेजुएट हूं या फिर मैं सेंट स्टीफन से ग्रेजुएट हूं, रामजस, किरोड़ीमल, हंसराज से ग्रेजुएट हूं, तो आपको थोड़ी और प्रेफरेंस मिल सकती है because of your college brand value. And इसी के साथ साथ गाइस, आप सभी का सिर्फ कॉलेज का टैग ही नहीं बट आप सभी की स्किल्स भी बहुत मैटर करती हैं। आप एसआरसीसी से ग्रेजुएट हैं बट अकाउंट्स की या इन चीजों की कोई जानकारी नहीं है, कुछ ही समय में आपको, अ, जॉब से निकाला जा सकता है। लेकिन अगर आपके पास अच्छा कॉलेज है, स्किल्स भी है, तो अच्छा पैकेज आप फोड़ सकते हैं। तो अगर आपके लिए जॉब इंपॉर्टेंट है तो आपके लिए कॉलेज मैटर करता है, बट अगर आप एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं, हायर एजुकेशन की तैयारी करने वाले हैं, तो आपके लिए कॉलेज ज्यादा मैटर नहीं करता। ना मैं आप सभी को बताता हूं कि ऐसे कौन से कॉलेजेस हैं जिनका रिकॉर्ड थोड़ा बिलो एवरेज रहा है। सबसे पहला आ जाता है यार हमारा यहाँ पे श्यामलाल कॉलेज। नाउ श्यामलाल कॉलेज के ही कुछ स्टूडेंट्स मुझे मेट्रो में मिले थे, लाइक वो रिकग्नाइज कर लेते हैं यार ये तो खुशांक भैया हैं, तो कई लोग मिल लेते हैं मुझसे आके। और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स थे जो नॉर्थ कैंपस घूमने आए थे, तो मैंने उनसे बात करी, अच्छा आप कहाँ से हैं, तो उन्होंने बताया भैया मैं श्यामलाल से हूँ। तो मैंने पूछा कैसा कॉलेज है, तो जब उन स्टूडेंट्स ने बोलना शुरू किया तो भाई साहब इतनी धज्जियाँ उड़ाई श्यामलाल कॉलेज की कि मैं बता नहीं सकता ना। बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें मुझे जानने को मिली। मैं ये नहीं बोलूँगा कि अगर आपको एसएलसी में एडमिशन मिलता है तो नहीं लेना चाहिए, ज़रूर लेना चाहिए अगर आपका फोकस है कि भैया मुझे एग्जाम की तैयारी करनी है। लेकिन अगर कॉलेज, अ, की ब्रांड वैल्यू आपके लिए ज़्यादा मैटर करती है तो थोड़ा सा एसएलसी को कम प्रेफर करिए। ये मैं आपको रिकमेंड करूंगा। नाउ सेकंड आ जाता है गाइस हमारा स्वामी श्रद्धानंद कॉलेज। इसके भी रिव्यूज ज़्यादा अच्छे नहीं माने जाते, लोकेशन अच्छी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी थोड़ा सा ठीक नहीं है। तो अगर आपके लिए ये चीज़ें मैटर करती हैं तो यार आपको ये थोड़ा कम प्रेफर करोगे वो बेटर रहेगा। बाकी अगेन जैसे मैं बोलूँ, पढ़ने जा रहे हो कॉलेजेस में तो फैकल्टीज इन सभी कॉलेजेस में आपको अच्छी देखने को मिलेगी। बाकी इंफ्रा, फेस्ट, ये सब यहाँ पे आपको कम ही देखने को मिलेगा। इसके बाद आ जाता है यार यहाँ पे आपका अदिति महाविद्यालय कॉलेज, ये ओनली विमेंस कॉलेज है, मतलब ओनली गर्ल्स कॉलेज है। एंड फोर्थ आ जाता है यार यहाँ पे हमारा भगिनी निवेदिता कॉलेज, ये भी ओनली विमेंस कॉलेज है, मतलब ओनली गर्ल्स कॉलेज है। अगेन अगर आप सभी ऑनलाइन भी भगिनी निवेदिता के रिव्यूज देखेंगे तो आपको बहुत ही खराब रिव्यूज देखने को मिलेंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं है, साफ सुथरे भी देखने को नहीं मिलता, लोकेशन भी अच्छी नहीं बताते हैं स्टूडेंट्स। तो इसीलिए मैं आप सभी को बोलूंगा कि ये जो मैंने चार कॉलेजेस आपको बताए, बेटर है कि आपकी बिल्कुल लास्ट प्रेफरेंस रहनी चाहिए। इसीलिए मैंने इस वीडियो को बिल्कुल एंड में बनाया, क्योंकि अगर मैं ये वीडियो अभी बनाता तो पॉसिबली आप सभी इन कॉलेज को बिल्कुल हटा देते, लेकिन मैंने आप सभी को रीजन बताया कि किन स्टूडेंट्स के लिए कॉलेज मैटर करता है जो ये है, और कौन से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके लिए कॉलेज ज़्यादा मैटर नहीं करता, वो ये स्टूडेंट्स हैं। बाकी all depends on you, skills आज के ज़माने में बहुत मैटर करती है। सो ऑल्सो एक और चीज़ मैं आंसर करना चाहूँगा कि क्या भैया मुझे DROP लेना चाहिए, अगर मुझे ये कॉलेज मिलते हैं तो क्या मुझे DROP के बारे में सोचना चाहिए? मैं आप सभी को बोलूँगा गाइस कि ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का पार्ट है। आपको जब डिग्री मिलेगी ना तो डिग्री में ये नहीं लिखा होगा कि यार आप स्वामी श्रद्धानंद से पास आउट हैं, आपको ये लिखा होगा कि आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी से अपने बैचलर्स परस्यू करी है। तो डिग्री की बहुत वैल्यू होती है। बस ये चीज़ मैं बोलूँगा कि यार एकदम से ये मत करना कि अगर इन कॉलेज में एडमिशन मिल गया तो भाई ज़िंदगी बेकार है। स्किल्स पे काम करना, बहुत चीज़ों में काम करना। लेकिन अगर आप ये चाहते हो कि भैया अब मुझे इस कॉलेज में मन नहीं है कि मैं चार साल अपना अंडर ग्रेजुएशन करूं, तो बेटर है कि आप सभी एकदम DROP लेने की बजाय पार्शियल DROP को कंसिडर कर सकते हो कि मतलब आप अपने कॉलेज में भी जा रहे हो, कॉलेज के असाइनमेंट्स भी दे रहे हो, बट इसी के साथ साथ आप दिन का एक से डेढ़ घंटा या दो घंटा सीयूईटी 2025 की भी प्रिपरेशन कर रहे हो। बाकी प्रॉपर DROP ले लेना क्योंकि आपको इन कॉलेजेस में एडमिशन मिल गया है, वो मेरी तरफ से रिकमेंडेड नहीं होगा। सो, ये वीडियो आप में से बहुत स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट थी क्योंकि फ्यूचर में आप लोग इन कॉलेजेस का पार्ट बनेंगे। सो, मैं पहले से ही आपको इनके बारे में बताना चाह रहा था। I hope you like this video. मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the very best and please do not forget to subscribe this channel.